Hello everyone, welcome back to this channel. तो डिलीवरी के बाद क्या आम खा सकते हैं या नहीं, या खट्टे फल खाने चाहिए, कब से खा सकते हैं? स्पेशली cesarean delivery के बाद सबको बहुत डाउट होता है ये कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि डिलीवरी के बाद सिजेरियन के बाद ये डर होता है कि यार कुछ खाने से कि हमारे टांके ना पक जाएं, या जो हमें घरों में बोला जाता है कि ऑपरेशन हुआ है तो ये नहीं खाओ या वो नहीं खाओ, टांके पक जाएंगे, टांके दिक्कत हो जाएगी या टांकों में पस पड़ सकता है। तो आज हम बात करेंगे कि delivery ke baad aam कब से खा सकते हैं या खाना चाहिए या नहीं, या खट्टे फल आप कब से खा सकते हो। डिलीवरी के बाद जब आम खाने से रोका जाता है उसका रीज़न ये कहा जाता है कि आम गर्म होता है, आम की तासीर गर्म होती है तो वो मदर को नुकसान कर सकती है कि उस टाइम पे शरीर कमज़ोर होता है तो आपको लूज़ मोशन हो सकता है, गैस हो सकती है। और अगर सिजेरियन हुआ है तब तो स्पेशली मना किया जाता है कि गर्म चीज़ नहीं खानी है कि टाँके पक सकते हैं। या जब मदर बच्चे को फीड कराती है तो बेबी को कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, बेबी का पेट गड़बड़ हो सकता है। या ये भी कहा जाता है कि बच्चे के खून उसमें पॉटी में आपको खून आ सकता है कि अगर आप मदर जब ज़्यादा गर्म चीज़ें खाती है तो। बट अगर आप देखोगे तो उस टाइम पे जो आपकी जो डाइट होती है वैसे भी आप ऑलरेडी बहुत गर्म चीज़ें खा रहे होते हो, जैसे सौंठ के लड्डू, ड्राई फ्रूट के लड्डू या हलवा, ये सब बहुत सारी चीज़ें उस टाइम पे दी जाती हैं डिलीवरी के बाद, जिससे कि हमारी बॉडी की या जो यूट्रस की जो क्लीनिंग होती है, क्लींजिंग होती है, वो हो सके सही से। और गर्म चीज़ें इसलिए भी दी जाती है कि हमारी रिकवरी अच्छे से हो सके। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप कुछ गर्म चीज़ें खाओगे तो बच्चे को नुकसान हो जाएगा, क्योंकि वो तो ऑलरेडी आप ले रहे हो अपनी डाइट में। तो जो आम है, आम की अगर आप न्यूट्रिशन वैल्यू चेक करोगे तो एक आम में आपको सब कुछ मिल जाता है जो डिलीवरी के बाद आपकी बॉडी को चाहिए एक्चुअल में। आम में पोटेशियम होता है, आयरन होता है, यानी कि जो फॉलिक एसिड कहा जाता है, फॉलिक एसिड होता है, पोटेशियम होता है और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है इसमें, विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। ये सारी चीज़ें एक्चुअल में आपकी बॉडी को उस टाइम पे चाहिए, तो वो आपको अकेले सिर्फ आम से ही मिल सकता है। आम अगर आप खाना चाहो तो बिल्कुल सेफ़ है डिलीवरी के बाद। ये होता है कि आप ज़्यादा मत खाओ, एक दिन में आप एक आम खा सकते हो और जो अच्छे से पका हुआ आम हो वही आपको खाना चाहिए। कच्चा आम बहुत लोगों को क्रेविंग होती है खाने की, लेकिन उससे ये होता है कि थोड़ा खट्टा होता है तो आपका गला पकड़ सकता है, थोड़ा खांसी जुकाम ये सब हो सकता है, क्योंकि उस टाइम पे हमारी इम्यूनिटी ऑलरेडी डाउन होती है और डाइजेशन उस टाइम पे भी हमारा वीक होता है, इसलिए भी आम कहा जाता है कि डाइजेस्ट होने में भी थोड़ा हैवी होता है, इसलिए भी मना किया जाता है घरों में। लेकिन आम आप एक दिन में एक आम खा सकते हो। और दूसरा ये होता है कि आम में फ़ाइबर बहुत होता है, तो जो डिलीवरी के बाद जो आपको कॉन्स्टिपेशन या ये सब गैस ये सब जो प्रॉब्लम होती है ये कम करता है, आपका कॉन्स्टिपेशन में आपको रिलीफ देता है। आम में विटामिन सी बहुत होता है जो आपकी इम्यूनिटी को बिल्ड करता है। उस टाइम पे हमारी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है तो उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है ये। अब आम खाने से पहले आप ये जो घरों में कहते हैं कि इसकी तासीर गर्म होती है इसलिए मना किया जाता है, तो आप ये कर सकते हो कि खाने से एक दो घंटे पहले उसको पानी में भिगो के रख सकते हो।
पानी में आप थोड़ा नमक भी डाल सकते हो, उससे क्या होगा कि जो भी जो गर्माहट है आम की वो निकल जाती है और जो भी केमिकल वगैरह इस पर यूज़ किए जाते हैं इसको पकाने के लिए वो भी क्लीन हो जाते हैं अगर आप इसको नमक वाले पानी में थोड़ी देर भिगो के रखते हो तो। और अगर आप खा रहे हो तो ऊपर से इसका छिलका हटा करके खाओ। जो आम वैसे जनरली जो मना किया जाता है ना खाने के लिए, ये भी होता है कि उसको पकाने के लिए जो कैल्शियम कार्बाइड वगैरह जो केमिकल यूज़ होते हैं वो एक्चुअल में आपको नुकसान कर सकते हैं। वो तो हम आम भी अगर जनरली भी अगर हम खाते हैं तब भी वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो उस लिए उस टाइम पे बच्चा भी फीड ले रहा है तो अगर आप जो भी केमिकल्स वगैरह अगर आप इतनी ये सब प्रिकॉशंस नहीं लेते हो, ऐसे खाते हो तो वो बच्चों के अंदर भी जाते हैं। तो इसलिए आप ये सब प्रिकॉशंस लेकर के आम खा सकते हो। और दूसरा ये होता है कि जैसे मुझे डिलीवरी के बाद हॉस्पिटल में भी आम नेक्स्ट डे जो खा, खाना दिया जाता है आपको, उसमें भी मुझे आम दिया गया था। तो इतना सेफ़ है ये कि आप डिलीवरी के सेकंड डे से भी आम कंज्यूम कर सकते हो। और आम खाने से ये होता है कि अगर आप देख रहे हो कि बच्चे को कुछ अगर प्रॉब्लम हो रही है, जैसे जो भी हम खाते हैं हम देखते हैं कि अगर हम कुछ गैस वाली चीज़ खा रहे हैं तो बच्चे को गैस हो रही है, अगर हम कुछ ज़्यादा तीखा खा रहे हैं तब भी बच्चे को कुछ प्रॉब्लम होने लगती है। तो अगर आप आम खा रहे हो, वैसे होता नहीं है, अगर आप देख रहे हो कि बच्चे को ज़्यादा गैस हो रही है, ज़्यादा पोटी हो रही है, तब आप आम खाना है तो कम कर सकते हो या एक दो दिन के लिए बंद कर सकते हो। एक दो दिन के बाद आप फिर खा सकते हो, फिर चेक कर सकते हो कि बच्चे को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। तो आपको इसे आइडिया लग जाएगा कि आप जो खा रहे हो उससे बच्चे को कुछ प्रॉब्लम हो रही है या नहीं। वैसे आम खाने से जनरली ऐसा नहीं होता है, क्योंकि मदर सिर्फ आम नहीं खाती उस टाइम पर, और बहुत सारी चीज़ें उस टाइम पे आपकी डाइट में ऑलरेडी आपको दी जाती हैं। तो बच्चे का जो है डाइजेशन या जो बच्चे की जो पॉटी का टेक्सचर जो कहा जाता है वो चेंज होता रहता है। तो ऐसा नहीं है कि आम खाने से ऐसा कुछ हो जाएगा, तो आप बेफिक्र होकर आम खा सकते हो। और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर आपको डायबिटिक अगर आप हो या प्रेगनेंसी में आपको डायबिटीज़ डिटेक्ट हुई है तब आपको आम अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि आम में शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। और जो प्रेगनेंसी में जो डायबिटीज़ होती है वो डिलीवरी के एक दो महीने के बाद अपने आप सबसाइड हो जाती है, तब आप खा सकते हो। अगर आपको आम से कुछ पहले एलर्जी रही है या कुछ और अगर कुछ को होता है कि आम खाते उनका जो पेट है गड़बड़ हो जाता है, अगर आपके साथ ऐसा कुछ है तब भी आपको स्टार्टिंग डेज़ में अवॉइड करना चाहिए। अब बात करते हैं कि खट्टे फल क्या आप डिलीवरी के बाद खा सकते हो। तो खट्टे फल जो स्पेशली मना किया जाता है उसका रीज़न यही होता है कि गला पकड़ लेगा। खट्टे फल अगर मदर बीमार हो जाएगी तो बच्चा बच्चे को फीड करवाएंगे तो मिल्क के थ्रू सब बच्चे में जाएगा, बच्चा बीमार हो जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है। जो ब्रेस्ट मिल्क है वो कभी बैक्टीरिया या वायरस मदर से बेबी को ट्रांसफ़र नहीं करता है। बच्चे को इसलिए हो जाता है क्योंकि जो भी इन्फेक्शन होते हैं कॉन्टेजियस होते हैं, यानी कि जो बच्चा है मदर के क्लोज कॉन्टैक्ट में रहता है ट्वेंटी फोर आवर्स, तो बच्चे को वो एक क्लोज कॉन्टैक्ट से यानी कि मदर के पास रहने से वो बच्चे को इन्फेक्शन पास हो जाता है, ना कि ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू पास होता है। तो खट्टे फल आप बेझिझक खा सकते हो। खट्टे फल में विटामिन सी बहुत होता है, जो आपकी इम्यूनिटी को बिल्ड करता है और अगर आप खट्टे फल खाते हो तो उससे आपके बच्चे की इम्यूनिटी भी बिल्ड होती है। तो खट्टे फल खाने में प्रिकॉशन बस ये लेना होता है कि वो आप शाम के टाइम मत खाओ, क्योंकि उस टाइम पे इम्यूनिटी डाउन होती है हमारी, तो कुछ भी इन्फेक्शन बहुत जल्दी पकड़ने के चांसेस रहते हैं। उस टाइम पे अगर आप देखोगे कभी-कभी होता है कि अगर हम थोड़ा सा ठंडा पानी भी अगर पी लेते हैं तो बहुत जल्दी हमारा गला ख़राब हो जाता है। तो ये सब प्रिकॉशंस लेकर के आप दिन के टाइम खा लो। अब तो वैसे भी इतनी गर्मी है तो खट्टे फल आप कभी भी खा सकते हो। और खट्टे फल खाने के लिए इसलिए भी मना किया जाता है कि जो खट्टी चीज़ें होती हैं, जो सिट्रस होता है, वो गैस प्रोड्यूस करता है, तो इसलिए कहा जाता है कि मदर को नहीं खाना चाहिए स्टार्टिंग डेज़ में कि डिलीवरी के बाद गैस होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि मदर को प्रॉब्लम होगी, बच्चे को गैस होगी। अगर आपकी सिजेरियन हुआ है तो गैस होगी, पेट फूलेगा तो टांकों में ज़ोर आएगा, टांकों में दर्द होगा, और इसलिए मना किया जाता है। खट्टे फल अगर आप खाते हो तो आप ये अवॉइड करो कि आपको खाली पेट नहीं खाना है। खाली पेट खाने से जो मैंने एक्सपीरियंस किया है अपने साथ कि खाली पेट कुछ भी खट्टा खाने से एसिडिटी और गैस मुझे बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो ये आप भी प्रिकॉशंस ले सकते हो या कुछ नोटिस कर सकते हो कि आपने कभी खाया हो और उसके बाद आपको ऐसी प्रॉब्लम हुई हो कि खाली पेट खाने से होता है, तो आप ये चीज़ अवॉइड करो। थोड़ी सी प्रिकॉशंस लेके आप सब कुछ खा सकते हो। और वैसे भी ये कहा जाता है कि डिलीवरी के बाद मदर को वैरायटी ऑफ फूड्स खाने चाहिए, मतलब हेल्दी फूड, फ्रूट्स, वेजिटेबल सब खाना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है वही फ्लेवर हमारे बच्चे के अंदर भी जाता है ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू, तो बच्चे को भी सब चीज़ खाने की आदत लगती है, ऐसा कहा जाता है। वैसे जो ये भी कहा जाता है कि जो मदर है उनको लहसुन प्याज ये सब खाने में नहीं देना चाहिए स्टार्टिंग डेज़ में, क्योंकि फिर ब्रेस्ट मिल्क में वही फ्लेवर आने लगता है, तो बच्चा कभी-कभी होता है कि ब्रेस्ट मिल्क नहीं लेता है उसकी स्मेल से या उसके टेस्ट से। तो जो भी आप खाते हो उसका फ्लेवर सब बच्चे में जाता है, और या जो भी आप खा रहे हो वो उसका बच्चे का डाइजेशन फिर वैसे ही बिल्ड होने लगता है। तो इसलिए मदर को सब कुछ खाना चाहिए। और इनिशियल डेज़ में डिलीवरी के बाद आपकी बॉडी को इन सब की बहुत ज़रूरत है। जितना अच्छा आप खाना खाओगे उतनी अच्छी और उतनी जल्दी आपकी रिकवरी होगी और आपका जो ब्रेस्ट मिल्क है उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी भी बहुत अच्छी होगी। तो इसलिए सब कुछ उस टाइम पे खाओ, थोड़ी सी प्रिकॉशंस आपको खुद नोटिस करना है कि आपकी बॉडी में उस टाइम पे क्या-क्या हो रहा है। जो भी आप खाना खा रहे हो उसके बाद आप खुद गेस कर सकते हो कि किस चीज़ से आपको प्रॉब्लम होती है या बच्चे को होती है, या कौन सी चीज़ है जो आप ईजिली डाइजेस्ट कर लेते हो या बच्चे भी ईजिली डाइजेस्ट कर लेता है। जो सीजनल फ्रूट होते हैं वो कभी नुकसान नहीं करते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि अगर किसी को किसी चीज़ से कुछ एलर्जी है तो, तो वो तो ऑब्वियस ही बात है उसको प्रॉब्लम करेगा ही। नहीं तो सीजनल फ्रूट जो भी आते हैं वो आपकी हेल्थ के लिए नेचर ने उसी अकॉर्डिंग वो हमें वो फ्रूट उस सीज़न के अकॉर्डिंग हमें दिए हैं, क्योंकि एक्चुअल में उस सीज़न में हमारी बॉडी को उन सब चीज़ों की ज़रूरत है। तो आप सब चीज़ें बड़े आराम से खा सकते हो। अगर आपको फिर भी कोई डाउट अगर रहता है या घर वाले अगर मना करते हैं तो एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो। वैसे भी आजकल तो ये भी होता है कि डिलीवरी के बाद टाइम पे, डिलीवरी के टाइम पे ज़्यादातर जो डॉक्टर्स हैं एक डाइट चार्ट देते हैं प्रिपेयर करके। अगर आप उस डाइट चार्ट में देखोगे तो सीजनल फ्रूट हमेशा उसमें इंक्लूड रहते हैं, तो आप बेझिझक सब खा सकते हो। तो होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching.